हेलो फ्रेंट्स कैसे वाप सबी आपका स्वागत है आपके योटूब चैनल क्रियेटिव स्टडिय के पर आज इस वीडियो के अंदर बई कुछ इंपोर्टेंट टोपिक्स हैं जिनके बारे में डिसकस करने वाड़े हैं सबसे पहला यही कि फर्स्ट और फर्ड समेस्टर के जो अभी एक्जाम होने है यूजी के और उसके बाद फर्स्ट समेस्टर के पीजी के एक्जाम होने हैं इनके अंदर जो पेपर अटेंट करने का पैटरन है वो क्या रहने वाड़ा है सेकिंड जिन सब्जेक्ट में यूनिट वाइज सिस्टम नहीं है जैसे कि हिंदी और इंगलिस में यूनिट नहीं होता तो उस केस में पेपर का पैटरन क्या रहने वाड़ा है और हमें कितने कोशन अटेम्ट करने होगे उसके बाद थर्ड कोशन है क्या जो ईवन सेमेस्टर का स्लेवस डिलीट किया गया है उसके अंदर यूनिट फॉर क्या सिक्स्ट सेमेस्टर वाड़ों के लिए भी डिलीट की गई है या नहीं उसके बाद जो नेक्स्ट है वो यही कि आप लोगों के जो प्रैक्टिकल एक्जाम है वो कब होंगे इसके अंदर फर्स्ट एंड थर्ड के बारे में भी बात करेंगे और फर्स्ट पीजी के बारे में भी बात करेंगे उसके बाद जो आप लोगों के इवन सेमेस्टर के एक्जाम है वो कब से होने वाड़े है और even semester के जो practicals हैं वो कब होंगे ठीक है तो वीडियो की करते हैं सुरबात तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ ये 30 तारीकों notice आया था और ये notice बिलकुल official है क्यों क्योंकि last में देख सकते हो बई controller of examination ये सपाल सिंगला जी के sign है और date भी डाली हुई है तो ये notice university की तरफ से आया था और जितने भी university के ग्रूप बने हुए वर्टसेप के उपर उन सभी में ये notice हैं तो सबसे पहले आप आप बात करते हैं कि जो जुलाई के अंदर आप लोगों के exam होंगी उनके अंदर आप लोगों को जो question paper है उसका pattern क्या रहने वाड़ा है और आपको कितना question attempt करने होंगे ठीक है तो सबसे पहले आप लोगों को बता रखा है कि no change in syllabus कि फर्स्ट और थर्ड समेस्टर यूजी और पीजी का फर्स्ट समेस्टर जो उनका syllabus है वो complete हुआ है तो syllabus के अंदर कोई change नहीं है और आप लोगों को question paper के अंदर छूट दे जाएगी अब छूट क्या होगी first point ये बोल रखा है कि first question क्या है compulsory है ठीक ह point में बोल रखा है attempt any four question out of eight question irrespective of units यहां पर ये बोल रखा है बई जैसे आप लोगों के पास क्या होता था unit first से दो question आते थे question one or question two unit second से आप लोगों के पास question आते थे third three और four unit three से question आते थे five four six और unit four से question आते थे seven और eight ठीक है अब question number first जो compulsory है ये part वो तो आपको करना ही करना है उसके बाद जो ये आठ question हो गए ना इन आठ question में से कोई भी आप लोगों को क्या करने है चार attempt करने है प्लस एक compulsory question ठीक है ये छूट दी गई है आप लोगों के जो जुलाई के अंदर exam होगे उसके अंदर c point के अंदर ये mention किया गया है where the syllabus is not divided into four units or the question paper are of different marks student will have to attempt the question as per instruction given in the respective question paper c point के अंदर ये mention किया गया है ज उसके अंदर क्या होता है यूनिट वाई सिस्टम नहीं होता ठीक है यूनिट वाई सिस्टम नहीं होता तो इस case में जो instruction आप लोगों के question paper के उपर लिखी होगी वही आप लोगों को क्या करनी है follow करनी है ठीक है in case जिस question paper में unit वगएरा नहीं है तो उस case में क्या करना होग आप लोगों को जो instructions हैं जैसी question paper के उपर लिखी है वैसे ही आप लोगों को question paper attempt करना होगा तो मोटे तोर पे बही जो जिस से subject के अंदर unit है उनको क्या करना है first question compulsory आठ में से कोई 4 और जिसके अंदर unit नहीं है जैसी question paper के उपर instruction लिखी है उनको क्या करना है follow करना है तो यह detail फ्रशमेस्टर थिए के एक्जाम होने वाड़ है जुलाई में उन Dw murk में अनके लिए अब बात कर लेते हैं ज्केंड फूर्थ और किस्थ समेस्टर अब एक सबसे बड़ा डाउट यह बणा हुआ वह प elementos के कि जो सिक्स्ष सेम्सटर है ना अगी जो सिक्स्ष मेस्टर है उसकी unit 4 नहीं कटी है यानि की जो 6th semester है उसके अंदर आप लोगों को complete syllabus करना है 75% वाड़ा कोई फंडा नहीं है ठीक है तो मैं आपको बता दूँ वह यह line पढ़ लेना second fourth and sixth semester exam of UG UG undergraduate होता है वही मतलब BA, BSE, BCAB, BA जितने सारे BA, LLB and second fourth semester of PG and second semester of PG diploma main and repair student 2018 onward तो देखो 246 semester और 2018 batch onward तो यहां पर देखो भई unit 4 has been deleted from the syllabus and question paper तो यहां पर जो 6th semester है उनकी भी unit 4 delete हो गई है यानि की unit 4 अब आप लोगों के syllabus में नहीं है दो 2018 batch से onward जितने भी student है उनके लिए और बही 2017 batch के student का सिरफ एक ही जिकर करिया गया है 8 semester BALB batch 2017 अब देखो यहां पर क्या जिनका second fourth और sixth semester के जो आप लोगों के exam है उनसे related क्या क्या आप लोगों को instruction दिये गए है और आप लोगों को paper किस तरह से attempt करना है वो देख लो सबसे पहले relaxation in syllabus and question paper तो भही यहां पर आप लोगों को relaxation दी गई है syllabus के अंदर भी और question paper के अंदर भी अब syllabus के अंदर क्या relaxation है कि आप लोगों का syllabus 25% क्या कर दिया गया है रिडियूज कर दिया गया है अब इसका मतलब क्या है कि आप लोगों की जो unit है unit 4 वो क्या कर दी गई है remove कर दी गई है ठीक है unit 4 आप लोगों की क्या कर दी गई है remove कर दी गई है और यह official notice है university का उसके बाद भाई where the syllabus slash scheme is divided into 4 units and the question paper from all units of same marks और weight is तो सबसे पहले यही बात बोल दी कि आप लोगों का जो हर unit में से questions होंगे वो क्या होंगे same होंगे यह नहीं कि unit first में से आप लोगों का question paper बना दिया unit second में से आप लोगों का question paper बना दिया ऐसा नहीं होगा तो जो unit 3 बचगी ना उनका जो marks का weight is होगा वो same होगा ठीक है अब देखो first point यह specially बता रहा हूं second fourth or six semester वाड़ों के लिए question number one will be compulsory student will and student will attempt four part of question number one out of seven or eight because some of question might be set from unit four out of remaining six question three unit देखो वही सबसे पहले मां आपको question first की गानी बताता हूं question number first के अंदर आप लोगों के पास क्या होता था जो compulsory part होता था आठ question आते थे आठ question दो दो marks के कितने number का 16 number का अब यहां पर university ने बोला है कि आप लोगों को आठ में से जो first question compulsory है उसके कोई चार ही part attempt करने है यानि की आठ मार्क के question आप लोगों के यहां से attempt हो जाएगे आठ के आठ नहीं करने आप लोगों को सिरफ चार question ही attempt करने है जो first question नमबर first होता है compulsory उसके आठ पार्ट होंगे और आठ में से आप लोगों को कोई चार ही attempt करने है उसके बाद out of remaining six question three units candidate will have to attempt any four out of six question अब पहले क्या होता था भई हर unit में से unit first में से आप लोगों के पास first question compulsory second और third unit second में से आप लोगों के पास दो question आते थे four or fifth unit three में से आप लोगों के पास आते थे six and seven और unit four में से आप लोगों के पास आते थे eight or nine अब क्या हुआ unit four तो आप लोगों की cut कर दी तो बच गए कितने question दो कोशन ये बचेगे, दो कोशन ये बचेगे, चार और दो कोशन ये बचेगे, अब आप लोगों को क्या करना है, छै में से कोई चार ही attempt करने है, और एक compulsory करना है, compulsory के चार पार, तो यहाँ पर यही चीज़ मैंसन की है, चार, फूर्ट यूनिट हमने रिमूव कर दी, त उसके बाद हिंदी और इंगलिस चाहाँ पर यूनिट वाइज सिस्टम नहीं है, वहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर यह मैंचन किया गया है, वेर दसलेबस इस नोट इवाइड इंट इंट फूर यूनिट और दो कोशन पेपर आर ओफ दिफरेंट मार्क्स, तुदेंट है to study the approximate 75% syllabus as deserved by the subject expert and the details of which is available in the college, यहाँ पर यह बोला गया भई, इंदिय और इंगलिस में भी आप लोगों को 75% syllabus ही पढ़ना है, और यह आपको कौन बताएगा, subject expert, यानि कि भई जो आपके HOD है, आपका जो teacher है, वो आपको बता देगा कि कितना आप लोगों को 75% syllabus है, पढ़ student will have to attempt the question paper as per instruction in the respective question paper, और जहाँ पर unit wise system नहीं है, जैसे इंदिय और इंगलिस में, जैसी ही instruction आप लोगों को उपर दी गई है, वही आप लोगों को क्या करना है, फोलो करनी है, अब बात आती है बई, reappear के जो student है 2017 बैच के, 2nd, 4th और 6th semester के, उनके लिए क्या क्या instruction है, अब के बाद, attempt any 4 question out of 8 question irrespective of units, where the syllabus is not divided into 4 units, the question paper are different, mark student will have to attempt the question paper, भाई देखो जो अभी तक मैंने बताया, 2nd, 4th और 6th का, वो 2018 बैच वाड़ों के लिए था, अब अगर मैं 2017 बैच के, रियापियर के student है, उनकी बात करूं, तो उनमें के है बाई, स्लेबस उनका पूरा होगा, पहली बात question first compulsory है, बाकी जो 8 question बच गे उनमें तक कोई 4 करती हो, ठीक है, यू pattern है, रियापियर के 2017 बैच के जितने भी student है, उसके बाद अगर मैं बात करूं, इंदी और इंगलिस की जड़े unit wise system ना होए, तो उसमें जो तामाने question paper को, इस्ट फर्स थर्ड यहां पर mention है, फर्स थर्ड semester exam of UG, फर्स थर्ड and सेवंथ exam of BLLB and फर्स semester of UG, exam 20 तारीक तरह है, यह चीज आपाने बेरा है, जो practical ते related बता रहा है, नो साथ ततारे practical होंगे, ठीक है, अब जो practical से related बाते हैं, वह आपको को गाइड करेगा, और जैसा को बोलता तो second, fourth or sixth semester exam of UG, UG यानि के undergraduate, BA, BSE, BC, B.C., B.BA, BCA, जितने भी कोर्सी जा सारे हैं की बात करेण लाग रहे हैं, and second, fourth, sixth, eighth of B.LLB and second semester of PG and PG diploma, तो 19.08, तो जो even semester के exam है, जीजे यूउ यू यू इवस्टी में, 19 अगस्त तता है, स्टार्ट करे जाऊंगे फीक है, उसका बाद 2nd 4th के practical होगी बच गया कौन 6th semester और यहाँ पर यह specially mention है कि जो 6th semester के exam है जो 6th semester के practical है वो आप लोगों के theory exam के बाद लिये जाएंगे ठीक है तो यहाँ पर मैं आपको normally एक idea बताता हूँ यह मान लो भई 19 अगस्ट को आप लोगों के exam start होंगे normally मान लो 19 सर 10 29 सर 10 लगबग 10 September तक तारे exam खतम होंगे ठीक है schedule बताऊँ यह अकोरडिंग टू मे और ऐसा ही होगा लगबग 10 September तक exam होगे फिर 7 दिन तारे practical का schedule अरेंज करने में लागेंगे लगे 7 दिन 7 दिन बाद तारे 7 दिन प्रेक्टिकल लेन में लागेंगे 14 दिन होगे तो लगबग नू मान लियो September तो गया ठीक है September गया यह बात आव है October की October में तारा result त्यार होगा और November तक तारा result आवगा तो देख लिए schedule जो तारा यू बैच है यू November तक जाना है ठीक है यह निगी November तक October के लास तक और November के फर्स्ट वीक तक तारा result आवगा तो देख लिए भाई कितना result लेट आणा है पाकी तामे समझदार हो सारी चीज समझ लिए हो फिर भी जो कोई doubt रहे जो तारा अपनी ID है क्रियेटिव स्टडी एके का नाम दे मैसेज कर दियो डेफिनेटली तारा रिपलाई मिलेगा ठीक है ठैक्स पर वोचिंग क्रियेटिव स्टडी एके